Hello friends, welcome to Fermion Classes. और आज हम लोग जानेंगे ट्रॉन के बारे में, ट्रॉन नेटवर्क क्या है और क्या है T R X coin. Okay, so Tron network basically हमारे जस्टिनसन इसके फाउंडर हैं और इन्होंने इस नेटवर्क को डिज़ाइन किया है। ये मैं बेसिकली काम करता है डी ऐप्स बनाने के लिए, जो कि होता है डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स इसमें बहुत सारे हैं। और अगर मैं बात करूँ ट्रॉन की तो ये कुछ इसकी वेबसाइट है। और के इसके टोकन्स की अगर मैं इससे जुड़े हुए टोकन्स की बात करूँ तो T R X, B T T, U S D T और जे एस टी, ये इसके टोकन्स हैं। टी आर एक्स आपका ये ट्रॉन का ही टोकन है और बी टी टी बिट टोरेंट जो इससे जुड़े हुए कॉइन है। यू एस डी टी इसलिए लिया हुआ है क्योंकि यू एस डी टी में इसका एक्सचेंज होता है। और जे एस टी जो कि जस्ट हम लोग बोल सकते हैं, ये कॉइन हम लोग सोच सकते हैं कि जस्टिनसन नाम है हमारे आ, इनके फाउंडर का, तो उन्होंने अपने ही नाम के ऊपर कुछ इसका आ, वो कर लिया हुआ है। अगर हम लोग बात करें इसके रिसोर्सेज़ की तो ये कुछ इसकी वेबसाइट है। Okay, Tron future is not Tron, ये कोई ट्रॉन का लोगो है। और ये ओके ओके अब हम लोग इसके अबाउट पे चलते हैं। सो जस्टिनसन जो कि फाउंडर एंड सीईओ हैं ट्रॉन के, इनकी बात करें तो इन्होंने ट्रॉन बनाया है और इन्होंने बहुत सारे बहुत बड़े क्रिप्टो इंथुआज्म हैं और इन्होंने बहुत सारे क्रिप्टोज़ में एज अ सीईओ भी रह चुके हैं, बहुत सारे क्रिप्टो से ये जुड़े भी रह चुके हैं। बिट टोरेंट के ये सीईओ हैं और इसके पहले जो ये ग्रेटर चाइना में रिपल के भी सीईओ रह चुके हैं। और ट्रॉन का क्या है कि इसका हेडक्वार्टर दो जगह है, अमेरिका में भी है और एशिया पैसिफिक में भी है। और Tron is now recruiting globally, ये मतलब रिक्रूटमेंट कर रहा है तो ठीक है। ओके ओके सो अगर हम लोग इसकी मेन वेबसाइट में आए तो ये कुछ है, डिसेंट्रलाइज द वेब. ओके, ये अगर मैं बात करूँ ट्रॉन की तो ट्रॉन प्रूफ ऑफ स्टिक पे काम करता है और इसका ट्रिकर सिंबल टी आर एक्स है। टी आर एक्स क्या है? टी आर एक्स जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा बी टी सी बिटकॉइन को बोला जाता है, उसका ट्रिकर सिंबल बिटकॉइन का है बी टी सी, उसी तरह ट्रॉन का है टी आर एक्स। अगर इसको क्या है, इसको जस्टिनसन ने जब ये आए, इन्होंने सोचा कि हम लोग क्यों ना क्रिप्टो को एक्सचेंज को सिंपल बनाए, तो इन्होंने क्रिप्टो एक्सचेंज को सिंपल बनाने के लिए इसका यूज़ किया। और इसमें क्या हो सक-, सके, उन्होंने क्या सोचा कि डी ऐप्स और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को भी हम लोग ईजिली काम कर सकें, तो इसलिए इसको उन्होंने बनाया।
जैसे कि इथेरियम और बिटकॉइन क्या है, वो प्रूफ ऑफ वर्क पे काम करते हैं, लेकिन ये ट्रॉन नेटवर्क क्या है, ये प्रूफ ऑफ स्टेक पे काम करता है। इसमें क्या होता है, जितने भी यूज़र्स होते हैं इसके, वो स्टेक करते हैं ट्रांजैक्शन का। जब हम लोग ट्रांजैक्शन का स्टेकिंग करते हैं तब वो सत्ताईस कास्ट ऑफ ट्वेंटी सेवन लोगों ने बनाया, जो कि सुपर रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। इन लोगों का काम क्या होता है, सत्ताईस लोगों का, इन लोगों का काम होता है कि जितने भी ट्रांजैक्शन है उस पर नज़र रखना और बताना कि ये ट्रांजैक्शन वैलिड है या नहीं। इससे क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा और सब नेटवर्क से कम टाइम लगता है और ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा ही कम होती है। इसीलिए और सब कॉइन से ये बहुत ही अच्छा है। ओके, ये ट्रॉन का वेबसाइट पूरा खुल नहीं रहा है। अगर मैं बात करूँ इसके टोटल सप्लाई की, तो total 101 billion Tron supply किए जाने हैं और अभी तक सिर्फ बहत्तर बिलियन सर्कुलेट हो रहे हैं। तो आप इससे सोच सकते हो कि कितना ही ज़्यादा लोगों ने इसको होल्ड करके रखा है। उन लोगों को लगता है कि ये कहीं ना कहीं किसी पॉइंट पे ये क्या होगा, इंक्रीज़ करेगा। अगर मैं कॉइन मार्केट कैप पे जाऊँ, ओके, सो अगर मैं इसको देखता हूँ तो अभी तक टोटल नंबर ऑफ अकाउंट्स इसमें forty one four crore one twelve lakh twenty seven thousand five hundred thirty nine total number of accounts हैं। और ये कुछ इसका ब्लॉक हाइट है about that is thirty three crore thirteen thousand lakh and twenty one thousand zero hundred and ten. इसकी total market cap five thousand seven hundred and six point three six million है और इसकी ग्लोबल रैंकिंग अभी हाल के कुछ दिनों में गिर गई है, ट्वेंटी फाइव आ गई है। अगर मैं बात करूँ करंट प्राइस की, तो इसके करंट प्राइस इस समय चले zero point zero five six dollar और इसका one thousand six hundred twenty six total volume है, ट्वेंटी फोर आवर में एक्सचेंज हुआ है जो कि, और five hundred and one nine million exchanges हुए हैं कॉइन्स के लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में। ट्रॉन इकोसिस्टम की बात कर लें तो a decentralised trading platform under Poloniex, formerly known as Tron's largest decentralised trading platform. तो टी आर एक्स मार्केट एक इसका एक्सचेंज है जिस पे ये काम कर, जहाँ पे ये काम करता है। और एक सन नेटवर्क है जो कि डी ऐप की एक चैन है, डिसेंट्रलाइज ऐप की एक चैन है जो कि शायद जस्टिनसन के सन से इसको लिया गया है। अगर मैं इसके पार्टनर की बात करूँ तो फोलोनिक्स, सैमसंग, बिट टोरेंट, स्विस्कम, स्विस्कम ब्लॉकचेन और ओपेरा। ओपेरा आपने सुना ही होगा नाम, इतने अच्छे अच्छे इसके पार्टनर्स हैं। सैमसंग का नाम आपने सुना ही होगा, बिट टोरेंट का भी सुना होगा और ओपेरा का भी सुना होगा, जिसका हम लोग बचपन में ओपेरा मिनी यूज़ यूज़ किया करते थे। अब हम लोग चलते हैं कॉइन मार्केट कैप पे और हम लोग देखते हैं कि क्या है इसका हाल कॉइन मार्केट कैप पे। सो, ये जब स्टार्ट हुआ था तो कुछ जीरो से स्टार्ट हुआ, then आप देख सकते हो ये एक पीक पे गया यहाँ पे कुछ 2018 पे, फिर ये डाउन आता गया, डाउन आता गया, डाउन आता गया, और अभी ये लास्ट में अभी कुछ दिन पहले ही जनवरी से फरवरी के बीच बढ़ा था। आप मार्च में इसकी प्राइस देख सकते हो अराउंड zero point one five dollar थी। और उसके बाद अभी जो मार्केट क्रैश हुआ जिसमें सारे ही जितने भी कॉइन्स हैं सब एल्ट कॉइन गिर गए हैं, तो उसमें इसका भी बहुत प्रभाव पड़ा और ये बहुत ज़्यादा गिर गया है। तो सब मिला के अगर देखा जाए तो एक अच्छा प्रोजेक्ट है, because जो इसके फाउंडर हैं वो भी अच्छे हैं, उन्होंने बहुत अच्छे, उनका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है, अलग अलग कंपनीज़ में इन्होंने बहुत सारे क्रिप्टो एक्सचेंज में इन्होंने काम किया है। और इसका प्रोजेक्ट भी बहुत अच्छा है, ये Wink के साथ जुड़ा हुआ है और बिटटोरेंट के साथ जुड़ा हुआ है। तो अगर Wink का क्या है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, अगर ट्रॉन बढ़ेगा तो Wink बढ़ेगा, Wink बढ़ेगा तो ट्रॉन बढ़ेगा। सब गेमिंग ये लोगों का काम है डिसेंट्रलाइज ऐप बनाना, Wink भी गेम्स बनाता है। सो अच्छा प्रोजेक्ट है ये। और अगर मैं बात करूँ इसका फ्यूचर का, तो फ्यूचर भी अच्छा हो सकता है। हो सकता है कि इस पॉइंट तक ये गिरा है, तो आगे अगर जब मार्केट सुधरेगा तो इस पॉइंट तक ये वापस आ जाए। तो फ्रेंड, ये मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, सो आप लोग अपना दिमाग लगाएं, अपना खुद का भी रिसर्च करें। ये मेरा रिसर्च था और मैंने इसे आपको बताया, आप खुद का रिसर्च करें तभी आप इन्वेस्ट करें। सो फ्रेंड thank you, और मेरा चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।